स्टूडेंट्स जड़े बहुत ही खुश ने लगाता रहा सी देख रहे हैं बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स आ रहे हैं पर जन्वरी इंटेक अल्मोस्ट फोल है और मई इंटेक ते फोकस किता जा रहे है जे तुसी देरी कार देओ ता मई इंटेक भी तो आड़े हथो ख स्टूडेंट्स जियाता होनता होर जाधा फाइलिंग बहुत ही वद चुकी है तो इते स्टूडेंट नो अपनी फाइल देविच अपनी प्रोफाइल देविच केडी कलन दत्या आन रखना चाहिए तांके तेर सारी फाइलिंग देविच हो त्वादी फाइल भी वी वी देलेई अप्रूब हो सके। रिजर्ट्स उपर भी फर्क पेंदा नजर आएगा की पॉजिटीव रिजर्ट्स देनाल नाल रिफ्यूजल रेट भी वादा नजर आएगा। यहां बच्चे सीगे कि ओहों नौन एसडियस केटागिरी नुपर्मोर्ट नहीं किता जान दा सी बच्चा मोस्टली कोचिंग सेंट्र आएगा। देखो हर जो जी जे कैनेडा ने वीजास ना देने हुन देता वो दो चो साधे पांज एक चो साधे पांज वाले बच्चे नू कदी भी SDS केटागिरी दे अंडर ना लेंदा किते ना किते इसा नो देख रहे है कि कैनेडा साधे बच्चर नो उते बलाना चाओंदा है वीजा देना चाओंदा है बट जेडे मार्किट देवेचर उमर्स ने कि हाँ होन फाइलिंग वाद गिया बहुत सारी यां फाइल्स कठिया हो जाने हैं किते ना किते रिजल्ट जड़े और नेग्टिव हो सकते हैं यह हो सकता है वो हो सकता है यह बिल्कुल गल्त अफवामा ने पहला डिप्लोमेट्स दे उत्ते बहुत सारी यां गल्ला हों दियां जी लैस हो गया होन किते ना किते जड़े रिजल्ट तो वी हो सकते हैं जे मैं अगली गाल करा स्टूडेंट दे उत्ते आजां कि स्टूडेंट नो होन की करना चाहिदा है कि जन्वरी टेक ता SDS केटागिरी चे फुल होन वाला ही है कुछ कॉल्जिस उनिवस्टी दे वेच मोडिया मोटिया सीट्स बचियां होन गियां ओभी ज साधिरी प्रवेट कॉल्जिस ने साधे उनिवस्टार केंड़ा जड़े ङ सब्सक्राइब नें साधे लला गयें सेयर्फ साधे पुछ है जाई अद्रापर देश तो बचया प्राइवेट कॉल्ज के प्राइवेट कॉल्ज प्रोग्राम है गागा उनिवस्टी देना लवी ते वर्क पर्मट वाले कॉल्जिस है गेने जड़े बच्चाने अप्लाई करना जन्वरी निटेक लें आप्लाई कर सकते ने बाकी बच्चे अधी विश्य है कि ओहो मैं तक जड़े SDS colleges देले वेट करना चांदेने मेरे अकॉर्डिंगली गैप नहीं वदाना चाहिए गैप जिनना वदी जाओगा उन्ही जस्टिफिकेशन वदी जाओगी उन्ही एकलारिफिकेशन वदी जाओगी विजा ओफिसर नो उन्ही जेड़ीयां फॉर्मल्टी साधे वा पर ओते जाके मोश्त ली बच्चे अपना वुच्छ चेंज करांदें तरह प्राइविट कॉलेज लेंदें क्योंकि उत्ते जाके नोगे इस गल्दी समझ आ जान दिया कि ने फीसिस क्यों पर ये क्योंकि यसी हफ्ते चे तो तरह तीन दिन क्लास लां जाना है साड़ा काम हो रहा क्योंकि सानु जॉब रेल्मेंट जॉब कोर्स नहीं मिलुगी थे असी कि मैं बगपमट अप्लाई करने तो बाद पीयर लमा कि इस कोर्स देना ला इस करके जो इत्थे जड़ा इन्वार्मेंट है पंजाब दे विच्छ साड़ी इंडिया दे विच्छो इन्वार्मेंट कैनेड़ा बिल्कुल चेंज हो जान्दा जाके मोस्टली बच्छा अपने कॉलेज नो उत्थे चेंज करान्दा है और किते न किते थे बच्छे दे माइंड दे वेच्छ होंदा है कि SDS जेड़ा कॉलेज है वीजा सक्सेसरेट नो हाई कर देंदा साड़े बिल्कुल गल्त थिंकिंग हा हर्जोच जी वीजा ऑफिसर ने वीजा स्टूडेंट नो देना ना कॉलेज नो देना ते ना जुनिवस्टी नो देना ए चीज जिस दिन बच्छे नो समझ आगी मैं नो नहीं लागदा कोई बच्छा SDS कॉलेज दे वेच्छ अपलाई करू बट यह जो SDS अदे ब्रें दे वेच जो भी साटें कंसल्टन वल्लों भी पाया गया है क्योंकि काफी रिखमेंट किती आं जाझा हाइँ इनसेंटीव कंसल्टन नो सानू भी रिखमेंट किता जान दाए कि तुसी साटे कॉलेज नो SDS नो प्रमोट करो तो आनो सी कमीशन देवांगे private colleges देवेचे थोड़ा commission जेड़ा हो साड़ा sacrifice हो जानदा है ते इस करके उस चीज नो ज्यादा promote किता जानदा है ए चीज द शानू समझन दी जरूरा था student नो समझन दी जरूरा है कि टाइम वेस्ट करता है पैसा ज्यादा कर्च करता है ते एक उधी clarification और जस्टिफिकेशन वाज जान दी है वीजा ओफिसर दिया निकामा दे विच ते जेड़ी चेज हुने हो सक दिया तिन मीने बाद चार मीने बाद करना में नो नहीं लागदा कोई आइडिया है बाकी student दी अपनी इच्छा है ओधी मर्जी है ओधी profile होने किते पूट आन कर देखन समझें तो बाद ही final decision लेना चाहिए के कीम्यागे वाधी है सो मैं इते एंड वीच जरूर गुर्पी ची गाल करना चाहूंगे हुझे मैं आप देख रहे हैं SDS विच लीनियर था होया है Canada filing भी बहुत जादा बाद गई है उदर पर दूसरी category दी जेकर आपा गाल कर पर आसी कदी भी non-SDS category नो non-promotion देविच नहीं लेके आंदा जिए SDS category वाले बच्चा नो असी लेने हैं उमें non-SDS category वाले बच्चा नो आसी डील कर देया साधी प्रोपर हो दे भी counselling हों दिया कि हां सी non-SDS वाले बच्चे आंदे जेटे rule and regulation हो SDS वाले follow कर दिया SDS वाले rule regulation follow कर दे जी वीजा ग्रांट कराने हैं बट होन बहुत ज्यादा non-SDS category दा बच्चा साधी को ला वैलेबल नहीं होंदा non-SDS category वाला बच्चा ओवरॉल साधे पांच आइलर स्कोर वाला बच्चा होंदा है ते mostly आजकल बच्चे दे 6 आइलर स्कोर लेह ही लेंदा बट मेजर ते आन कोर्स सेलेक्शन, SOP दे उत्ते सानो देन दी जुरूरत है, SOP statement of purpose हो दे वेचे proper असी दास दे है कि बच्चा क्यों जा रहे है, की reasons ने, जे बच्चा काल दे दिन home country आनदा है, ओदिया ये priorities ने, ये में आन के ते काम करूगा, ये ओधा job रहूगा, ये ओ national study ले जा रहे है, जी, बिल्कुल, SO, एक कुछ points, major points होंदे, जिनों पर focus करना, मैं बार-बार गल कर दिया है, कि इसलिए ना, वीडियो से जरीए सी, हमेशे तो अनो वेर करना दी कोशिश कर दिया, student नो पता होए, कि इसी, केड़ी गलाते जादा गौर करना है, बाकि कोई सवाल है तो अपने profile नो लेके, main take apply करन बारे सोच रहे हो, apply नहीं किता है, चंगी options इवेट का रहे हो, तर ज़रूर जड़ा screen तर नंबर है, जो उपर call कार के तुसी पूरी जानकारी ले साक दे होते, अगवी असी कोशिश करांगे, जो सवाल तो आड़े साड़े तक उना दे उपर सही जवाब लेके, सही information देनाल, होर वीडियोस भी ताड़े लेके आंदे रहे हो, बहुत बहुत थैंक्स गुर्पी जी, एक बार फिर तु आज तो आज तो सी students भी बहुत अवेर किता है, Canada Study Visa दी अपा गाल कारे सी, और बाकी ये खास points ने, जिना उपर अगे वादे हो ये अपना वीजा हासिलो कर साकतेने, अगों भी सी students ली हो और informative वीडियोस लाएके आंदे, रहांगे फिल्हाल निसानुद्यो जी जासत, थैंक्यू सो मज, थैंक्यू जी